Hello guys, what is up, my name is Pradeep Kumar. जैसा कि आप देख रहे हो कि मैं अभी चश्मा नहीं पहन रहा because I have recently gone through LASIK eye surgery. इसके अंदर मेरा LASIK ऑपरेशन हुआ। तो उसी इस वीडियो में मैं बताना चाहूँगा कि LASIK ऑपरेशन का मेरा पूरा एक्सपीरियंस कैसा रहा, कहाँ से मैंने LASIK कराया और रिकवरी पीरियड क्या था, पूरा एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये डिसीजन कहाँ से आया मेरे माइंड में कि मुझे LASIK कराना है। तो मेरी जो पावर है वो 5.75 माइनस 5.75, मुझे दूर का देखने में बहुत प्रॉब्लम होती है। बट अब हालत ऐसी हो गई थी कि मेरे को पास का देखने में भी दिक्कत हो गई, मेरी पावर बहुत ज़्यादा हो गई थी 5.75। तो जनरली जो कंप्यूटर पे काम करते हैं या फैमिली हिस्ट्री जिनकी होती है तो उनको चश्मा लगता है। मेरी फैमिली में सबको ही है एंड मेरे को कुछ ज़्यादा ही पावर बढ़ गई थी, मे बी because of बहुत ज़्यादा हम कंप्यूटर स्क्रीन देखते हैं एंड बहुत ज़्यादा हमारा इन्वॉल्वमेंट रहता है फ़ोन चलाना और बेकार हैबिट्स भी बहुत सारी होती हैं। तो उसी के दरमियान मुझे चश्मा लगा एंड 5.75 वो ओवरऑल द पीरियड बढ़ता गया। तो कोविड के टाइम पे मेरे भैया ने LASIK सर्जरी कराई थी, तो वहीं से मुझे इंस्पिरेशन मिली कि यार ये पॉसिबल तो है, अच्छा फीडबैक भी अच्छा है इनका, तो इसको ट्राई करना चाहिए। लेकिन हिम्मत नहीं आई अंदर कि अभी लगा कि थोड़ा करियर सेट कर लेते हैं, अगर कुछ गलत सलत हो गया तो दिक्कत हो सकती है। तो ये मन में था एक फियर। तो उसके बाद मैं यहाँ पे हैदराबाद में शिफ्ट हुआ अपने जॉब के चक्कर में। तो यहाँ दो साल के बाद फिर मैंने स्विमिंग स्टार्ट की एंड बैडमिंटन खेलने लग गया। तो मुझे वहाँ थोड़ी प्रॉब्लम ज़्यादा होती थी। स्विमिंग में तो बिल्कुल नहीं दिख रहा है अंदर, थोड़ा बहुत अंदाजे से ही स्विमिंग कर रहे हैं। मेरे को पसंद है स्विमिंग, इसलिए मैं रेगुलर जाता था उसमें। एंड बैडमिंटन में चश्मा इतना बड़ा लगा के आप घूम रहे हो, स्लिप हो रहा है, लोग खेलते हैं generally, it's not a problem, but मुझे थोड़ा लगा कि यार इसको करना चाहिए, काफ़ी ज़्यादा पावर हो रही है, वन है टू है, it's fine, but five point seven five is too much. And also one more motivating factor was कि my company kind of gave like 70 to 80% reimbursement for the cost you cost incurred in this uh, particular operation. तो मेरी कंपनी से इंश्योरेंस क्लेम हो जाएगा, 70% 80% कॉस्ट आपकी रिकवर हो जाएगी कंपनी से। तो ये भी एक बड़ा मोटिवेटिंग फैक्टर था क्योंकि काफ़ी कॉस्टली ये ऑपरेशन होता है। <clears throat> तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं डॉक्टर विजिट करने गया तो वहाँ पे मेरी मुलाकात हुई dr satya prasad balki से। ये ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट हैं, जो आईज़ के स्पेशलिस्ट होते हैं वो हैं ये। सबसे पहले मेरी आईज़ का स्कैन हुआ, पावर चेक हुई और पूरा आई की आपकी हेल्थ चेक की जाती है कि whether your eye is not having any underlying conditions, whether muscles everything. बहुत कॉम्प्लेक्स पंद्रह सौ रुपये का वो स्कैन होता है, काफ़ी ज़्यादा झाँक के देखा जाता है आपकी आईज़ के अंदर। वो स्कैन्स लेके फिर हम डॉक्टर के पास गए तो उन्होंने बताया कि ये eyes is good and you can come with Contoura LASIK. There is a procedure for Contoura LASIK. I will put a video here what it is so that आपको आइडिया लग जाए। तो मुझे बहुत घबराहट हुई इनिशियली सुन के कि वो करते क्या हैं। वो बेसिकली एक फ्लैप हटाते हैं, फिर लेज़र मारते हैं आपकी आईज़ की कौन जो आपकी कॉर्निया होता है उसको पिघलाते हैं, कुछ ऐसा ऑपरेशन होता है ये। तो देख के घबराहट होती है कि भाई ये क्या होने वाला है मेरे साथ, मैं नहीं कराने वाला, छोड़ चश्मा लगाएंगे, ठीक है, ऐसा मेरा मन हो गया था। बट उसके बाद मैंने डिसाइड किया कि नहीं यार, इन्होंने बहुत सारे ऑपरेशंस परफॉर्म किए हैं, इनके रिव्यूज़ बहुत अच्छे हैं, तो you should trust it. तो मैं दो महीने तक फिर मैं शांत पड़ गया, मैंने कहा ठीक है देखते हैं, मैं टालने गया चीज़ों को कि ओके बाद में जाएंगे, बाद में जाएंगे। सो फिर ट्वेंटी नाइन सेप्टेम्बर ये एग्जैक्ट डेट है, उस दिन मेरा ऑपरेशन था। मैं यहाँ से सुबह, मुझे नाइन थर्टी पर रिपोर्ट करना था, मैं अपने फ्रेंड के साथ हम दोनों चले गए और जाते ही उन्होंने सबसे पहले टेस्ट किया प्रिसीजन के लिए कि आपकी आइज़ की एक्चुअल में प्रिसीजन क्या है। फिर उसके बाद मुझे ऑपरेशन थिएटर में ले जाने से पहले मेरे आइज़ में ड्रॉप्स डाले एंड और ड्रॉप्स डालने के से आइज़ थोड़े नम हो जाते हैं। और जो मेरा फ्रेंड था वो बाहर वीडियो बना रहा था, मतलब बाहर एग्जैक्ट एक स्क्रीन लगी होती है, वहाँ दिखता है कि ऑपरेशन में हो क्या रहा है, ताकि थोड़ा ट्रांसपेरेंसी रहे कि भाई हुआ क्या है अंदर आपके साथ। तो जैसे ही मैं अंदर गया, मेरे को सब ऑपरेशन थिएटर टाइप के कपड़े पहना दिए एंड आइज़ में ड्रॉप डाले ताकि आई नम्स हो जाए। फिर मुझे जाके लिटाया गया वहाँ पे और मेरी आइज़ को खोला गया और properly it's was secure operation. Doctor हमेशा आपके कम्युनिकेट कर रहे थे कि it's a very secure operation, don't worry, I am with you, ऐसे करके। He was very calm and composed around it. So I was like, I was in my mind, I was thinking you have to trust the doctor, trust the doctor, don't worry about anything, he knows what he's doing. That's what how I like uh, calm myself down. So उन्होंने मेरी आईज़ खोला तो सब, तो जैसे ही मेरे आईज़ पर काम स्टार्ट हुआ, डॉक्टर ने सबसे पहले फ्लैप हटाया, फिर उसके बाद उन्होंने लेज़र के थ्रू मेरी आईज़ पे लेज़र शूट किया, तो उससे बर्निंग एक बर्निंग स्मेल आई मुझे, लगा के कुछ तो जलाए आँख के अंदर। फिर उसके बाद कवर किया, उस पर एक लेंस लगा दिया। सिमिलरली दूसरी आइज़ में भी ये परफॉर्म किया। इसका भी वीडियोज़ आप साइड में देख रहे हो कैसे हुआ ये ऑपरेशन। डरावना बिल्कुल भी नहीं था, जैसा कि मैंने बोला you have to trust the doctor. आपको बस जब आपकी ऊपर से चीज़ें आ रही होती हैं आपकी आँख की तरफ, आपको दिख रहा होता है, आपकी आँख खुली होती है, आपको दिख रहा होता है कि हाँ कुछ आ रहे हैं और इंस्ट्रूमेंट्स आ रहे हैं, वो आपकी आइज़ को खोल रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, तो आपको बहुत घबराहट होती है अंदर से कि यार क्या होने वाला है मेरे साथ। बट आपको थोड़ा डॉक्टर पर ट्रस्ट करना है, बोलना है कि ये पर्सन है, ये कर लेगा, इसको आता है। तो ऐसे आप, मैंने अपने आप को काम डाउन किया, तो आप भी ऐसे करना अगर आप प्रेफर कर रहे हो। फिर उसके बाद जैसे दोनों आंखों में हुआ, लेंस लगा दिया प्रोटेक्शन के लिए। उसके बाद मैं बाहर आया और मैंने डॉक्टर के साथ फ़ोटो भी खिंचवाया। उसके बाद I was not able to open my eyes properly because बहुत ज़्यादा सेंसिटिव थी मेरी आंखें उसके लिए। एंड उन्होंने बहुत सारे मेरे को टैबलेट्स दिए, टैबलेट्स नहीं, बहुत मोस्टली ड्रॉप्स दिए। अभी मैं अभी भी ड्रॉप्स यूज़ कर रहा हूँ, ये ड्रॉप्स दिया, ये ड्रॉप्स दिया। आपको वाइप्स यूज़ करने होते हैं।
ये भी है। वाइप्स दिए थे वो, क्योंकि बहुत सारे आपके आंसू आ रहे होते हैं उस दिन। तो फर्स्ट डे का मैं एक्सपीरियंस बताता हूँ। जैसे ही मैं घर आया तो आप ड्राइव नहीं कर सकते, आपको आँख बंद करके, टू बी ऑनेस्ट मैंने आँख बंद की, बड़ा शेड लगाया और मैं एक जैकेट पहन के गया था, मैंने उसको ढक के, पूरा ढक के, मैं बिल्कुल सनलाइट को फेस नहीं कर पा रहा था। तो I came here and I I like after putting drops I was trying to sleep. तो बहुत ज़्यादा पेन हो रहा था आँख में, तो उसके लिए दवाई देते हैं वो लोग, लाइक आपके कैम्ब फ्लेम वगैरह, वो आप खा के रात में थोड़ा डिस्कम्फर्ट होता है, आप नहीं खोल सकते उस दिन ज़्यादा आँखें, आपको रेस्ट ही करना है उस दिन, ड्रॉप्स वगैरह डालते रहना है। और पेन किलर खा के मैं सो गया उस दिन। अगले दिन थोड़ा आँखें खुली तो चमत्कार दिखा मुझे। मेरे घर के साथ मेरे रूम में ये पत्ते हैं, पहले मेरे को दिखते नहीं थे कितने हैं ये। जैसे मेरी मैंने थोड़ा थोड़ा देखा कि भाई क्या हुआ, ठीक भी हुआ कि नहीं, थोड़ा देखा तो बहुत इम्प्रूवमेंट है आँखों के अंदर, तो प्रॉपरली मुझे दिख रहा था। बट वही है कि आंसू बहुत आ रहे थे, तो अगले दिन भी बहुत आंसू आए, तीसरे दिन भी बहुत आंसू आए। तो धीरे धीरे रोज़ के रोज़ आपकी आईज़ की स्ट्रेंथ बढ़ रही है, विजन बढ़ रही है, और धीरे धीरे, और आफ्टर टू डेज़ के बाद मुझे डॉक्टर के पास जाना था। उन्होंने वेरिफिकेशन किया, उन्होंने रिकवरी देखी, आँख की रिकवरी कैसी चल रही है वो सब उन्होंने देखा। And he was very calm and composed, like he was very patient. I was facing some problem, so my friend was kept asking कि what we have to do. He was very good in that कि he was replying and calming us down, no need to worry. Then फिर फाइव डेज़ के बाद मैं दोबारा डॉक्टर के पास गया। एंड uh, जैसे uh, जो लॉन्ग वीकेंड था उसमें मंडे की छुट्टी थी, ट्यूसडे मैंने दो दिन का ब्रेक ले लिया था। To be honest I was not able to face the computer screen, I was very resting. So पाँच दिन के रेस्ट के बाद मैं थोड़ा थोड़ा मैंने कंप्यूटर पर काम स्टार्ट किया, बट थोड़ा थोड़ा पेन था तो ड्रॉप्स वगैरह कंटिन्यूसली डालनी है। And to be honest it's improving day by day. अभी मैं प्रॉपरली देख पा रहा हूँ, आपकी स्क्रीन कैमरे में देख पा रहा हूँ और टाइम देख पा रहा हूँ, but still there is a improvement, like ninety seven percent proper vision है, but still there is a slight haziness and रात में थोड़ी सी आपको लाइट्स में ऐसे सन रेज दिखती हैं। तो मैंने डॉक्टर से बात की इसके रिगार्डिंग, तो उन्होंने बताया कि एक महीने के प्रोसेस के दौरान ही सब कुछ इंप्रूव होता है। आपकी आईज़ में बहुत बर्न हुआ है तो वो धीरे धीरे रिकवर कर रहा है, तो सब कुछ रिकवर हो जाएगा। एंड ये मैंने देखा है, हमने लोगों से बात की तो यही हुआ। तो टू बी ऑनेस्ट ये बहुत ही सेफ़ प्रोसेस है एंड आपको रिवॉर्डिंग है। अगर आपकी पावर काफ़ी ज़्यादा है तो you must go on. C S C के बच्चे तो बहुत ज़्यादा बड़े बड़े चश्मे लग जाते हैं हमको, तो यार आई हाईली रिकमेंड यू कि आप ये ऑपरेशन कराएं। अगर आपको लाइक बेटर वो चाहिए कि आप नहीं लगाना प्रेफर करते, आपकी पावर ज़्यादा है, आपको प्रॉब्लम्स होती है, ड्राइविंग में प्रॉब्लम होती है, आपको बिना इसके प्रॉब्लम हो रही है, मेरे को नाइट ड्राइविंग में दिक्कत होती है, तो यही था मेरा मोटिव बनाने का कि you should go for it. And I really want to share my experience because मैं यूट्यूब के ऊपर गया था तो एक पर्सनल एक्सपीरियंस काइंड ऑफ बहुत कम मिले मुझे, ऐसे डॉक्टर्स वगैरह के वीडियो ज़्यादा मिले।
तो I hope you find this video helpful. कोई भी डाउट आपके दिमाग में है, कोई भी मन कर रहा है आपका क्वेश्चन पूछने का, तो आप कमेंट सेक्शन बताया। I really want to help you because इस ऑपरेशन काफ़ी सेफ़ है। डॉक्टर का नाम, नंबर, अपॉइंटमेंट के लिए मैं आपके साथ लिंक डाल दूंगा, आप उनसे आके बात कर सकते हैं, अपने लिए अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। Thank you so much for watching this video. I I will see in the next one. तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, नमस्कार।